आपका पूना, नासिक, अहमदाबाद, गुजरात और महाराष्ट्र के अंदर बहुत अच्छी पकड़ है, बहुत अच्छे फॉलोवर्स हैं आपके। और मैं अगर उत्तर प्रदेश की बात करूं तो उत्तर प्रदेश में बहन जी का बहुत अच्छा शासन है। ऐसी दिल्ली के अंदर भी बहुत सारी छोटी छोटी पार्टियां हैं जो बहुजन समाज की हैं और टोटल वोट ऑफ परसेंटेज पे पिचासी परसेंट बोला जाता है, जिसे बहुजन समाज बोला जाता है। वोट हमारा राज तुम्हारा नहीं चलेगा, ये बसपा का भी एक नारा है। तो क्या कारण है कि आज पिचासी परसेंट होने के बावजूद भी अपनी सरकार नहीं बना पा रहे हैं बहुजन समाज के लोग?
देखिए, इसमें कई चीज़ें हैं, जैसे मैंने कहा पहले से ही हम लोग इस पे लड़ते रहे कि रविदासी कह रहे कि रविदास को मानना चाहिए, वाल्मीकि कह रहा है कि वाल्मीकि को मानना चाहिए, और कोई कह रहा है कि फलाने को मानना चाहिए। हम लोग इस बात को भूल गए कि ये ऐतिहासिक पुरुष है, इन्होंने एक इतिहास बनाया है और इतिहास बना बनाने से वजह से ही उनको लोग आज भी याद करते हैं। उन पर लड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, या आज लोग उनको मानते हैं इसलिए उनकी इज्जत बनी है, ये भी सही नहीं है। मैं आज कहता हूँ कि कबीर को कोई मानता नहीं है, लेकिन कबीर के जो दोहे हैं हर साहित्यिक, हर व्यक्ति हमेशा उसको इस्तेमाल करता है। हम लोग जो है वो वर्तमान स्थिति में जीना चाहिए, हम इतिहास में जी, जीना चाह रहे हैं। वर्तमान स्थिति में अगर हम लोग जिएंगे तो शायद मेरे ख्याल से समस्याओं को लेके जो निर्माण करना है उसी को लेके हम लोग आपस में बैठ सकते हैं, ऐसा मैं मान के चलता हूँ। इसलिए वर्तमान में जीना ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी है, ऐसा मैं मानता हूँ, क्योंकि इतिहास हमको सिखाता है कि हमारी गलतियाँ क्या हुई, वर्तमान में हमको सिखाता है कि हमको क्या करना है और आगे हमको किस हासिल, किस मुद्दे पर जाना है। तो इन मुद्दों को लेके मैं समझता हूँ कि हम लोगों के यहाँ एक राजनीतिक मंच होना ज़रूरी है, एक बात। दूसरी बात यह है कि आप, आप
आप मंच की मंच की बात कर रहे हैं, आप ये मंच की शुरुआत कौन करेगा?
मैं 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 उससे कह रहा हूँ कि मंच की बात मैं उससे ये कह रहा हूँ कि अगर मान लो मैं पूरी देश में घूमता तो आपको जितने भी आज राजनीतिक नेता दिखाई देते हैं शायद वो दिखाई नहीं देते, या उनमें और मुझमें कहीं ना कहीं तो भी तू तू मैं मैं चलती होती। ये आप मान के चलिए कि उस वक्त के नब्बे से लेके आज तक जितने भी अंबेडकर वादियों में से, दलितों में से जितने भी राजनीतिक नेता आए, रामविलास को थोड़ा सा छोड़ते हुए बीच में उन्होंने उत्तर प्रदेश में थोड़ी सी घुसपैठ करने की कोशिश की, नहीं तो हर कोई जो है वो अपने इलाके तक ही सीमित रहा। और जब तक वो अपने इलाके तक सीमित रहा, मेरे ख्याल से यहाँ की एक अंबेडकर वादियों की मूवमेंट जो है वो चलती रही, सत्ता भी नहीं आई, ये बात सही है, लेकिन उसकी आवाज़ गूंजती रही।
आवाज़ को सुनना पड़ा यहाँ इस देश में और एक इज्जत मिलना शुरुआत हुई। आज मैं मान के चलता हूँ कि ये जो नेता जिन राज्यों में थे, कुछ सत्ता में आए, सत्ता में बैठने के बाद गलतियाँ होती रहती है, मैं उसे ना कहते कह रहा हूँ, लेकिन वर्तमान पर की सरकार जो है उन्हीं गलतियों को पकड़ के उनको दबाने की कोशिश चल रही है। तो इस हकीकत को भी हम लोग ने पहचानना चाहिए। आज कई लोग जो है उनकी गलतियों को लेके कोसते हैं, कोसने से कुछ नहीं होगा, सिर्फ हमारी ज़बानी आवाज़ जो है वो ही बह जाएगी, दूसरा कुछ नहीं होगा। इसलिए मैंने जो कहा कि वर्तमान परिस्थिति जो है, इस वर्तमान परिस्थिति को देखते हुए कि ठीक है दबाने की कोशिश हो रही है, राजनीतिक नेताओं को भी दबाने की कोशिश हो रही है। ऐसे वक्त में बाबा साहब से पूछा गया था आंध्रा में कि आप किस पर भरोसा करोगे, तो उन्होंने संविधान का प्रियम्बल निकाला और कहा वी द पीपल, मैं इन पे भरोसा करता हूँ। और आज वही दिखाई दे रहा है कि राजनीतिक नेता इस लड़ाई में आगे नहीं है, लेकिन सिविल सोसाइटी इसमें आगे है। इस बात को हम लोगों को समझना चाहिए कि हर किसी का एक वक्त होता है, हर किसी का एक मौका होता है और हर किसी का एक रोल होता है। हम लोग इसको ना देखते हुए अपनी मन की बात या जो मैंने डिसाइड कर लिया है वैसे ही होगा तो मैं समझता हूँ कि सही है, लेकिन मैं इस पर सोचने के लिए तैयार नहीं हूँ कि भैया ये जो हो रहा है क्यों हो रहा है, इसकी वजह क्या है। इसलिए आज मैं समझता हूँ कि राजनीतिक पार्टियाँ अलग हो जाएगी, मतलब इस, इस कहीं भी एनआरसी के खिलाफ बड़ी पैमाने पे दिखेगी नहीं, आवाज़ तो करती रहेगी लेकिन सामने नहीं दिखाई देगी। सिविल सोसाइटी को सामने आना होगा। और इस बात को मेरे ख्याल से जितने अम्बेडकरवादी अगर बाबा साहब को सही ढंग से पढ़ते, अध्ययन करते, उस पर चर्चा होती, गोष्ठी की विचार होती, तो शायद मेरे ख्याल से इन बातों को वो मानते कि राजनीतिक पार्टियां एक प्लेटफॉर्म है, वो जब नहीं होता है तो दूसरा प्लेटफॉर्म कौन है, तो वो सिविल सोसाइटी एक प्लेटफॉर्म बनती है।
प्रकाश जी, बाबा साहब अकेले थे और उन्होंने सत्ता का परिवर्तन कर दिया, उन्होंने बहुजनों को एक नया आंदोलन दिया, नई ताकत दी। लेकिन आज जबकि बाबा साहब को पढ़ने का अधिकार नहीं था, कोई भी अधिकार उनको नहीं दिए दिए थे, ये सब बताने की ज़रूरत नहीं है सबको। लेकिन बाबा साहब के बाद आज मिनिस्टर भी हैं, आईएएस, आईपीएस, डॉक्टर, इंजीनियर सब कुछ हैं, लेकिन कहाँ भी हम अभी भी सत्ता से पीछे क्यों और कब ये बहुजन मूवमेंट ताकत बन पाएगी? बाबा साहब के जो अम्बेडकरवादी बोलते हैं लोग अपने आप को, फिर भी वो पीछे क्यों?
सबसे बड़ी त्याग की भावना नहीं है, त्याग ये सबसे बड़ी बात है। मैंने जैसे कहा कि भैया मेरी जनरेशन मानो
जी।
नब्बे में तो यहाँ तो मैं करता करविता था बीपी सिंह की सरकार में।
जी। जी।
हम लोग कुछ भी कर सकते थे उस वक्त, जो हम लोग को हासिल करना था वो हम लोग ने हासिल कर लिया।
जी। जी।
सवाल ये रहा उसमें, हम लोग त्याग की भावना रखते क्या? जब तक हम लोग इस त्याग की भावना नहीं रखेंगे तब तक हम लोग सत्ताधारी नहीं बनेंगे।
जी।
जैसे बीच में आपने देखा होगा कि ऑपोजिशन के साथ में हम लोग भी थे, लेकिन एक दौर ऐसा ऐसा भी आया कि मायावती को मुख्य प्राइम मिनिस्टर के रूप में विरोधी पार्टियों ने अनाउंस कर दिया।
जी।
मैं समझता हूँ कि मैं पहले ही था कि जिसने कहा कि भैया अगर विरोधी पार्टी मायावती को अगर प्राइम मिनिस्टर बना रही है तो पूरा समर्थन है। कई लोगों ने मुझसे कहा कि तुम क्या गलती कर रहे हो। मैंने कहा काय की गलती कर रहा हूँ? मैंने कहा मैं गलती क्या किया ये बताओ।
जी।
आपका चांस। मैंने कहा कहाँ चांस है?
जी।
ये एक मौका होता है
बिल्कुल।
कि समाज के परिवर्तन की बात होती है।
जी।
अगर मायावती उस वक्त प्राइम मिनिस्टर बनती तो शायद मेरे ख्याल से एक सामाजिक परिवर्तन बहुत बड़ा होता।
बिल्कुल।
जैसे कि आज एक परिवर्तन होने जा रहा है।
जी।
आज परिवर्तन क्या होने जा रहा है कि सबको दिखाई दे रहा है कि संविधान के बिना हम लोग अब बच नहीं सकते, बाबा साहब के बिना हम लोग बच नहीं सकते।
जी।
लेकिन आपको कहीं भी आईएएस अधिकारी हो, आईपीएस अधिकारी हो या और कोई भी लेखक हो, साहित्यिक हो, इस बात को एनालिसिस करने के लिए तैयार नहीं है कि समाज की मानसिकता बदल चुकी है,
जी।
वो बदल रहा है। वो अपेक्षा ये कर रहा है कि जो बाबा साहब के अनुयायी है, ये अनुयायी आगे आके इसकी दौर संभाले। यहाँ के मनुवाद के मनुवाद के साथ उनकी सीधी सीधी लड़ाई हो चुकी है, इसलिए इस मनुवाद को किस ढंग से हराना है, इनका नक्शा और इनकी ताकत ये दोनों इस्तेमाल हो सकती है, और इसलिए वो अपेक्षा कर रहा है कि सामने आए।
जी। जी।
मैं समझता हूँ कि आपने जो पहले कहा कि हमारे यहाँ विचार गोष्ठी नहीं होती है, हमारे यहाँ सोच नहीं होती है, हमारे यहाँ एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़ नहीं होती है, हमारे यहाँ कोई भी लेखक जो है वो इतिहास में लिखता है, वर्तमान में नहीं लिखता है।
जी। जी। जी।
बाबा साहब ने जो किया वो मैं समझता हूँ कि उसका फल हम लोग खा रहे हैं।
जी।
हम फल खा रहे हैं ये बताने की ज़रूरत नहीं है, बताने की ज़रूरत है कि ये फल हम लोग आगे की जनरेशन को कैसे दें, उससे बेहतरीन कैसे दें।
जी। जी।
और जो बाबा साहब ने कहा था कि भैया मैं जो रथ है यहाँ पर ले आया हूँ,
जी।
उसका बहुत बड़ा अर्थ है उसमें।
जी।
आप इसको अगर नहीं आगे नहीं ले जा सकते हो तो इतनी जिम्मेदारी उठाओ कि ये पीछे भी नहीं जाएगा।
जी। पीछे भी अच्छा है।
परिवर्तन जो मैंने किया है उस परिवर्तन की सीमा यहाँ तक है तो ठीक है, यहाँ तक है, आगे ले जा सकते हो तो ले आगे ले जाओ। आज मैं मान के चलता हूँ कि ये जो फाइनल लड़ाई की बात मैं कर रहा हूँ, एनआरसी से लेके मनुवादी के साथ में ये आखिरी लड़ाई है, ऐसा मैं मान के चलता हूँ। एक तो हम लोग कैद होंगे, नहीं तो इस देश का जो मनुवादी है उसको बदलना होगा, अपना तौर तरीका बदलना होगा, अपना सोच बदलना होगा, अपना विचार बदलना होगा। तो ये एक आखिरी लड़ाई है कि जिस आखिरी लड़ाई में अंबेडकरवादियों से ये अपेक्षा समाज कर रहा है, नॉन अंबेडकरवादी जो था वो आज ये अपेक्षा कर रहा है कि अंबेडकरवादी आ गया है, मैंने तो संविधान हाथ में ले लिया, मतलब इसके पहले कभी मुसलमानों ने संवैधानिक बात नहीं की, वो अपने ही मौलिक अधिकार की बात करते रहे, लेकिन आज संविधान की बात कर रहे हैं, वो आज डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं, मानवता की बात कर रहे हैं। जैसे मुसलमान कह रहा है वैसे यहाँ कई दूसरे समाज जो है कि जो बाबा साहब को मानते नहीं थे, वो आज कह रहे हैं कि नहीं आप आ जाओ, हम आपके साथ में आने के लिए तैयार हैं। अब देखना यह है इसमें कि क्या अंबेडकरवादी अपनी उंगली आगे करेगा, जिस तरह से बाबा साहब का स्टैचू है इशारा दिखाते समय इस उंगली को पकड़ने के लिए काफ़ी जन तैयार है अभी। ये है वक्त का तकाज़त है, ऐसा मैं कहता हूँ कि अंबेडकरवादियों को आगे आना होगा और अपनी उंगली दूसरों के हाथ में देखे उसको आगे ले जाना होगा। तो ये मेरे ख्याल से एक निर्णायक लड़ाई है, ऐसा मैं मानता हूँ।
जी, आप थे हमारे साथ prakash ambedkar, जो हमेशा बहुजनों की लड़ाई में हमेशा आगे रहते हैं और उन्होंने कहा कि अभी जो टाइम है वो बहुजनों को एकजुट होने का है, यही समय है जो बाबा साहब ने आपको दिशा निर्देश दिए थे उन पे इम्प्लीमेंट करने का, उन पे काम करने का। हम इसी तरीके से प्रकाश जी के साथ ढेरों सारी बातें करेंगे और आपके साथ शेयर करते रहेंगे। आपने हमारे चैनल से बात करी, इसके लिए धन्यवाद सर।
धन्यवाद जी।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।